नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं सब आप लोग? आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे और आप लोगों की जो पढ़ाई है वो भी एकदम फर्स्ट क्लास बिंदास चल रही होगी। आज हम बात करेंगे most important topic money and financial system का, वो है Reserve Bank of India. Sir Reserve Bank of India को हम क्या बोलते हैं? RBI भी बोलते हैं। सर ये RBI करता क्या है? तो सबसे पहले हम चीज़ समझेंगे सर RBI होता क्या है। RBI होता है भैया बैंकों का बैंक RBI, ठीक है, यानी कि सारे बैंक को कंट्रोल कौन करता है? RBI करता है। देखो अब RBI कैसे कैसे ओरिजिन हुआ, यानी कि RBI हमारे देश में आया क्यों, ठीक है। क्या RBI, RBI जैसे हर बैंक हर एक कंट्री में होते हैं? जी बिल्कुल। हम बात करें, अ, यूएसए की, तो वहाँ पे भी क्या होता है, रिजर्व बैंक, मतलब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया नहीं होता, उस मतलब सेंट्रल बैंक होता है। क्या होता है? सेंट्रल बैंक, यानी कि RBI को हम क्या बोलते हैं? सेंट्रल बैंक बोलते हैं। नाउ बात करते हैं ओरिजिन ऑफ RBI. यहाँ पर हम अपने देश की बात करेंगे कि इंडिया के अंदर RBI कैसे आगमन हुई, यानी कि कैसे हमारे RBI I. The origin of the Reserve Bank of India can be traced to 1926। जो RBI है यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, कब ट्रेस्ड हुई थी, यानी कि कब आने की कोशिश करी गई थी? 1926 में आने की कोशिश करी गई थी। अब देखो हमारा देश 1947 में आज़ाद हुआ था, तो ये, ये आज़ादी से पहले की बात है, यानी कि जब ब्रिटिश का राज था, तो ब्रिटिश का राज था तो भैया क्या हुआ कि ब्रिटिश वाले ही, ब्रिटिशर्स ही क्या कर रहे थे, हमारी, अ, इंडिया को चला रहे थे। It is when the Royal Commission on Indian Currency and Finance, also known as Hint Young Commission, recommended the creation of Central Bank of India. तो सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के थ्रू क्या हुआ कि रॉयल कमीशन आया। रॉयल कमीशन किसने भेजा होगा? तो ब्रिटिश का राज चल रहा है तो रॉयल कमीशन भी किसने भेजा होगा? ब्रिटिशर ने भेजा होगा। ऑन इंडियन करेंसी, यानी कि इंडियन की करेंसी को रेगुलेट करने के लिए कौन सी कमी-, कमीशन लाया गया, उसी का नाम बोला हिल्टन यंग कमीशन आया, जो कि आपका सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया बना। यानी कि कौन सी कमीशन आया जब सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया बना? हिल्टन यंग कमीशन आया, तब हमारा क्या बना? सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया बना सबसे पहली बार इन 1926, यानी कि ब्रिटिश में ब्रिटिशर्स ने हमारे RBI को बनाया। To separate the control of currency and credit from the government and to exhaust banking facility throughout the country. यानी कि क्या करा गया कि जो करेंसी का, करेंसी और क्रेडिट का जो लेना देना है, इन सबको अलग करा गया, यानी गवर्नमेंट से भी अलग। अगर अच्छा सोचो, आपको हम कह दें कि आपके पास परमिशन है, आप जितना चाहें उतने नोट छाप सकते हैं, तो आप तो बिल्कुल माला माल हो जाओगे भाई, हैं भाई। आप क्या करोगे भैया, हटा, हम तो क्या करेंगे 2000 के नोट डेली छापेंगे, वो भी दस दस, मनी हाइस्ट सबने देखी हुई है, ऐसे छापेंगे हम लोग, ठीक है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, इसीलिए क्या लाया गया, ये मतलब सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया लाया गया, जिससे क्या हो, जिसके पावर किसको दी गई? बिल्कुल सेपरेट कर दी। किसकी पावर कर दी? सेपरेट कर दी। यानी कि गवर्नमेंट भी उसमें क्या नहीं कर सकती है, कुछ भी नकलंदाजी नहीं कर सकती है, ठीक है। तो इसको कंट्रोल करने के लिए अलग क्या बनाई गई, एक अलग ही तरह का ऑफिस बनाया गया, अलग ही बोर्ड बनाया गया इसके लिए, ठीक है। ये और इसमें कहा गया, इसी के एक्ट में, मतलब सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के एक्ट में कहा गया, RBI के एक्ट में, कि जो हमारी जो बैंकिंग की स्थिति है इसको बढ़ाया जाए। कब कहा गया? 1926 में बढ़ाया जाए। The Reserve Bank of India Act of 1934, ठीक है। अब रिजर्व बैंक आ गई है। सेंट्रल बैंक जो थी ना पहले, जो जो ये था हिल्टन यंग कमीशन था, वो अब धीरे धीरे उसका कम होने लग गया और हमारा Reserve Bank of India Act आ गया। क्या आ गया? Reserve Bank of India Act आ गया इन 1934 में। एस्टेब्लाइज द रिजर्व बैंक, क्या स्टेबलाइज करा? रिजर्व बैंक स्टेबलाइज करा। किसने? कौन से एक्ट आया? Reserve Bank of India Act आया। कौन सा एक्ट आया भैया? Reserve Bank of India Act आया। कब आया? 1934 में आया। और इसमें क्या स्टेबलाइज करा गया? रिजर्व बैंक करा गया। And set in motion a series of action culminating in the start the operation in 1935। लेकिन देखो एक्ट आया है यहाँ पर, Reserve Bank of India Act कब आया? 1934 में एक्ट आया है। लेकिन ऑपरेशन यानी कि काम करना कब स्टार्ट करा हमारी RBI ने, यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 1935 में उसने काम करना स्टार्ट करा। आई होप यहाँ तक क्लियर होगा। Since then the Reserve Bank's role and functions have undergone numerous changes. ठीक है, जैसे जैसे हमारा देश आज़ादी की तरफ बढ़ने लगा, हमारे रिजर्व बैंक में क्या क्या होने लगा, चेंजेस आने लगे। क्या होने लग गया? चेंजेस आने लग गए, numerous changes. As the nature of the Indian economy and financial sector change, Indian economy में चेंज आने लग गया और फाइनेंशियल सेक्टर में चेंज आने लग गया। यानी कि जैसे जैसे हमारा RBI का, जैसे जैसे हमारा देश आगे बढ़ने लगा, हमारे RBI में भी कुछ चेंजेस होने लगे। देखो दुनिया मतलब जब हम चलते हैं आगे बढ़ते आगे हैं तो क्या करता है, चेंज होता रहता है। अब इसके बाद बात करेंगे हम लोग टाइमलाइन की बात करेंगे। किस चीज़ की बात करेंगे? टाइमलाइन की। तो जैसा कि मैंने आपको बताया 1926 में क्या हुआ था, रॉयल कमीशन आ गया था इंडियन इकोनॉमी में, जिसको हमने यंग हंट मतलब रॉयल हंट कमीशन बोला था, ठीक है। Finance recommendation creation of central bank for India, ठीक है। तो क्या बना दिया गया? सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया कब बना दिया गया? 1926 में। लेकिन 1927 में क्या हुआ, जो बिल पारित करना था वो लेजिस्लेटिव असेंबली में तो गया था, लेकिन उसको क्या कर दिया गया, खारिज कर दिया गया, यानी कि सक्सेसफुल नहीं हो पाया, ठीक है, अच्छी तरह से एग्रीमेंट नहीं हो पाया था लोगों के बीच में। लेजिस्लेटिव असेंबली में क्या हुआ था, एग्रीमेंट किसी को पसंद नहीं आया तो लोगों ने क्या करा, इसको क्या कर दिया, मना कर दिया। इन 1933, फिर 1933 में कोशिश करी गई, the white paper on Indian constitutional reforms recommended the creation of a reserve bank, और रिजर्व बैंक की बात रखी गई 1933 में।
किधर बात करी गई? 1933 में बात करी गई इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में रखने के लिए रिजर्व बैंक को। A fresh bill was introduce in the legislative assembly. लेकिन देखो दो हज़ार मतलब 1927 में तो बिल्कुल मना कर दिया था लेजिस्लेटिव असेंबली में, सॉरी, ठीक है। The white paper पे क्या लिखा गया कि कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म करा जाएगा, creation of a reserve bank, a fresh bill, fresh bill introduce करा गया अपने RBI के लिए, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के लिए। तो जब भी तो 1934 में क्या आएगा, हमारा बिल पास हुआ and receive the governor general assent. जैसे कि अब क्या होता है, जैसे हमारे यहाँ पे प्रेसिडेंट के सिग्नेचर लिए जाते हैं ना, वैसे ही वहाँ पर कहते हैं जब ब्रिटिश का रास्ता 1934 में तो, तो गवर्नर जनरल क्या हुआ था, गवर्नर जनरल ने क्या कहा था कि भैया उधर सिग्नेचर करे किस पे, बिल पे। और 1935 में क्या होने लग गया भैया, 1 अप्रैल से हमारा RBI काम करने स्टार्ट कर दिए, प्राइवेट शेयर होल्डर बैंक्स। लेकिन RBI पहले क्या नहीं था, सरकारी नहीं था। हमारा जो RBI था वो सबसे पहले क्या था, प्राइवेट था, प्राइवेट शेयर होल्डर बैंक्स था। क्या था, प्राइवेट शेयर होल्डर बैंक था, with a paid up capital of rupees five crore. ठीक है, कितना सबसे पहले खोलने के लिए, बैंक खोलने के लिए कुछ अमाउंट की जरूरत होती है, तो क्या था, 5 करोड़ रुपए था। यानी कि reserve bank of, reserve bank of India थी, कमेंस ऑपरेशन कब स्टार्ट हो गया था, 1 अप्रैल को स्टार्ट हो गया था, लेकिन प्राइवेट शेयर होल्डर बैंक थी। ठीक है, then उसके बाद बात करेंगे 1942 की। फाइनली बात करेंगे 1942 की, द रिजर्व बैंक क्राइज्ड, है ना, crease ceased sorry to be the currency issued authority of Burma, now Myanmar. देखो जब हमारा क्या था, अब वहाँ पे जो RBI था वो कहाँ पर भी चलता था, ये म्यांमार यानी कि बर्मा, बर्मा जो कि आज का पार्ट है म्यांमार, ये वहाँ पर भी चलता था, लेकिन कुछ क्राइसिस हो गए थे तो वहाँ से भी बंद करना पड़ गया इन 1942 में। अब 1947 में क्या हुआ, RBI bank stop acting as a banker to the government of Burma. यहाँ पर क्या करा गया, करेंसी बंद करी, मतलब करेंसी छापना बंद कर दिया, वहाँ भेजना मना कर दिया। लेकिन यहाँ पे अब पूरा ही यानी कि बर्मा के अंदर यानी कि म्यांमार के अंदर पूरा ही सेटअप बंद कर दिया किसने, इन 1947। जब हमारा देश आज़ाद हुआ तो म्यांमार अलग, हमारा बैंक ऑफ इंडिया यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया हमारे पास ही रह गया। और 1948 में क्या हुआ, the reserve bank stop rendering central banking service to Pakistan. और पाकिस्तान से भी हमारा पत्ता मतलब बिल्कुल ही जब 1947 में क्या हुआ था, देश आज़ाद हुआ था तो पाकिस्तान भी आज़ाद अलग हुआ था हमसे। तो भाई साहब बिल्कुल ही 1948 में क्या हुआ, वहाँ पर भी नोट छापना बंद कर दिया RBI ने, वहाँ पर भी इशू उनका अलग क्या बन गया, स्टेट इंडिया बन गया, मतलब स्टेट बैंक बन गया वहाँ पे। स्टेट बैंक उनका क्या था, सेंट्रल बैंक था। पाकिस्तान का बैंक कौन सा है? स्टेट बैंक है। सेंट्रल बैंक कौन सा है? स्टेट बैंक। नाउ बात करेंगे 1949 की। 1949 में क्या हुआ? The government of India nationalise the Reserve Bank under the, देखो नेशनलाइज का मतलब मैंने आप लोगों को बता चुका हूँ कि नेशनलाइज का मतलब होता है भैया सरकारी कर देना, है ना, राष्ट्रीयकरण करना। क्या, क्या करना? राष्ट्रीयकरण करना। नेशनलाइज का मतलब होता है राष्ट्रीयकरण करना, यानी कि नेशनलाइज हुआ। देखो अभी हमने बताया था 1935 में हमारा जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया था वो कैसा था? प्राइवेट शेयर होल्डर था। कैसा था? प्राइवेट शेयर होल्डर था। लेकिन हमारा जो अब गवर्नमेंट हो गया, कब हुआ? 1949 में हमारा RBI क्या हुआ? नेशनलाइज्ड हो गया, यानी कि सरकारी हो गया। किस, किस एक्ट के थ्रू हुआ था? तो Reserve Bank transfer of public ownership, यानी कि transfer of public ownership act 1948 के अंदर ये एक्ट आया गया था। कब आया था एक्ट? 1948 के अंदर। और हमारा जो बैंक था, RBI जो बैंक था, वो कब नेशनलाइज हुआ? 1949 में हमारा जो बैंक था वो नेशनलाइज हुआ। अब बात करेंगे हम सेंट्रल ऑफिस ऑफ RBI की। Central office of RBI, RBI का ऑफिस कहाँ पर है? The central office of the RBI was initially establish in Calcutta. सबसे पहले RBI का जो सेंट्रल ऑफिस था वो कलकत्ता के अंदर था। कहाँ था भैया? कलकत्ता के अंदर था। But was permanently move to Mumbai. कहाँ पर आ गए? लेकिन परमानेंटली मूव कर दिया गया 1937 में मुंबई के अंदर। तो RBI का अब रिसेंटली RBI का जो सेंट्रल ऑफिस है वो कहाँ पर है? तो आप बताएँगे मुंबई में है। पहले कहाँ पर था? कलकत्ता में था, ठीक है। इसीलिए मुंबई को क्या बोला जाता है? फाइनेंशियल अथॉरिटी बोला जाता है, ठीक है। The central office is where the governor sits and अब सेंट्रल ऑफिस करता क्या है, मतलब होता क्या है सेंट्रल ऑफिस में? तो भैया यहाँ पर गवर्नर बैठते हैं। क्या बैठते हैं? RBI के गवर्नर बैठते हैं। और वो क्या करते हैं भैया? वेयर पॉलिसीज वर फॉर्मुलेटेड। वो क्या करते हैं? सारी पॉलिसी है ना, सारी जितनी भी काम की चीज़ें हैं RBI से रिलेटेड, ये किसने को पैसा देना है, क्या करना है, ये सब कहाँ पर बैठ के होता है? सेंट्रल ऑफिस के अंदर बैठकर होता है। कौन करता है? गवर्नर करता है, गवर्नर्स करते हैं। Though originally privately owned since nationalisation in 1949 the Reserve Bank is fully owned by the government of India. पहले तो हमारा जो प्राइवेट था, कौन? RBI 1935 में अब प्राइवेट था, लेकिन जब हमारा जो RBI है वो 1949 में क्या हुआ? Reserve Bank of India nationalised हो गया। तो किसके अंडर काम करने लग गया? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर काम करने लग गया। किसके अंदर काम करने लग गया? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर काम करने लग गया। नेक्स्ट हम बात करेंगे अब हम सेंट्रल बोर्ड की। सेंट्रल बोर्ड क्या होता है sir? The Reserve Bank affairs are governed by a central board of director. जो रिजर्व बैंक के जो अफेयर जो कौन संभालता है, ये सेंट्रल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, यानी कि जो सेंट्रल बोर्ड के डायरेक्टर होते हैं वो सारे अफेयर, या अफेयर क्या होते हैं भैया, जो मतलब जितने भी भेदभाव हो जाते हैं बैंकों के बीच में, लड़ाई झगड़ा हो जाता है, हो जाता है बेसिकली, तो उनको सुलझाने के लिए कौन होता है, सी बी डी होता है। कौन सा होता है? सेंट्रल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर होता है। The board is appointed by the government of India. अब इस बोर्ड को कौन अपॉइंट करता है? तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हमारी क्या करती है, इस बोर्ड को क्या करती है, अपॉइंट करती है। In keeping the Reserve Bank of India Act, किसके थ्रू, यानी किस कौन सा एक्ट माना जाता है, Reserve Bank of India Act को मद्देनजर रखते हुए हमारी जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है वो इस बोर्ड को क्या करती है, अपॉइंट करती है। अब बात कर ले कुछ अपॉइंटमेंट की। Appointed nominated for a period of four years. देखो फोर ईयर के लिए होता है, लेकिन बेसिकली हम बात करते हैं जो हमारा RBI है वो जो RBI के गवर्नर हैं वो पहले तो बनते तीन साल के लिए, फिर दो साल के लिए क्या करते थे, एक्सटेंड कर देते हैं, तो पाँच साल के लिए होते हैं। लेकिन एक ऐसे भी गवर्नर हैं, आपने नाम सुना होगा रघुराम राजन, ठीक है। रघुराम राजन जी जो हैं वो हमारे RBI के गवर्नर थे, है ना। तो वो तीन साल के लिए बनाए गए थे, उन्होंने उनका जो टाइम पीरियड था वो एक्सटेंड नहीं हो पाया था। याद रखिएगा जो रघुराम राजन जी थे उनका टाइम पीरियड एक्सटेंड नहीं हो पाया था। लेकिन अब मैं बात करूं प्रेजेंट हमारे गवर्नर कौन है, तो आप लोगों को पता है हम लोगों के प्रेजेंट कौन है, शक्तिकांत दास। अब कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर कुछ बातें दी गई हैं। Official director full time governor are not more than four deputy governors, ठीक है। गवर्नर होंगे लेकिन चार डिप्टी गवर्नर से ज़्यादा नहीं होंगे। कौन? ऑफिशियल डायरेक्टर्स। कौन होंगे? Official directors. अब बात करते हैं नॉन ऑफिशियल डायरेक्टर्स की। सर ये कौन से डायरेक्टर्स होते हैं? नॉमिनेटेड बाय गवर्नमेंट, है ना। कौन अपॉइंट करता है इनको? गवर्नमेंट क्या करती है, अपॉइंट करती है। Ten directors from various field and two government official, यानी कि अलग अलग फील्ड से, कोई रेवेन्यू सर्विस से है, कोई फॉरेन सर्विस से है, ठीक है। तो टेन डायरेक्टर्स जो लिए जाएंगे, देखो फ्रॉम वेरियस फील्ड, वो अलग फील्ड से होंगे, लेकिन जो टू गवर्नमेंट हैं वो कैसे होंगे भैया, ऑफिशियली होंगे। क्या से होंगे? गवर्नमेंट के ऑफिशियली होंगे। Other four director one each from from local boards, और फोर डायरेक्टर भी चुने जाते हैं जो कि लोकल बोर्ड्स काम करते हैं, लोकल बोर्ड में काम करते हैं, वो अलग अलग डायरेक्टर चुने जाते हैं। अब देखेंगे हम लोग कि फंक्शन क्या होता है RBI का। हम RBI पढ़ तो रहे हैं, या RBI करती क्या है? देखो मॉनेटरी को अथॉरिटी करती है। मॉनेटरी का मतलब होता है पैसा, पैसे को अथॉरिटी देती है, फॉर्मुलेट करती है, यानी कि पैसे को कैसे निवारण करना है, पैसे को कैसे इंप्लीमेंट करना है और पैसे का कैसे ध्यान रखना है, कोई धांधलेबाजी तो नहीं हो रही है। तो इसके लिए मॉनेटरी पॉलिसी बनाई गई। मॉनेटरी पॉलिसी के अंदर सिक्स डायरेक्टर्स होते हैं और इसके अंदर क्या होता है भैया कि हर दो महीने बाद, हर दो महीने बाद क्या होता है, मॉनेटरी पॉलिसी बैठती है और इम्प्लीमेंट करती है, कुछ फॉर्मुलेट करती है, कुछ मॉनिटर बनती है और इसके थ्रू किस पे इफेक्ट पड़ता है, मॉनेटरी अथॉरिटी की। तो ये मॉनेटरी पॉलिसी भी कौन हेल्ड कर रहा है, RBI हेल्ड कर रहा है, यानी कि इसके अंडर ही सब काम हो रहा है। नाउ सेकंड पार्ट देखेंगे हम लोग। सेकंड बात करेंगे regulator and supervisor of the financial system. आप लोगों को financial system मैंने आपको बताया, जितनी भी बैंक्स होती हैं बैंकों का अच्छे से ध्यान रखती है कि कोई बैंक दिवालिया घोषित तो नहीं हो रही है, दिवालिया घोषित हो, हो रही है यानी इंसॉल्वेंसी हो रही है तो उसको क्या करेगी, वो पैसा दे देगी। पैसा देके क्या करेगी, आ, उसको थोड़ा सही कर देगी। अगर वो टिक नहीं पाए तो बात अलग है, ठीक है ना। बात करेंगे मैनेजर ऑफ फॉरेन एक्सचेंज, ठीक है। अब यहाँ पर भी मैनेजर ऑफ फॉरेन एक्सचेंज बनाए जाते हैं, ठीक है। फॉरेन एक्सचेंज का मतलब क्या होता है, फॉरेन एक्सचेंज का कब लाया गया एक्ट, 1999 में ला गया, लाया गया। क्यों लाया गया, देखो भैया, अब बाहर से कोई करेंसी आ रही है अपने इंडिया के अंदर और इंडिया से कोई करेंसी बाहर जा रही है, बीच में कोई मेत मतभेद ना हो, करेंसी सुटेबल हो, उसी को हमने क्या बोला, इसको कौन मद्देनजर रखता है, फॉरेन एक्सचेंज ध्यान रखती है। और कौन रेगुलेट करता है इसको भी, RBI. बात करते हैं इशू ऑफ करेंसी। अब आप लोगों को पता है हमारी RBI का मेन रोल तो यही है कि हमारे लिए पैसा जनरेट करे, है ना, हमारी करेंसी गवर्नमेंट को क्या करे, पैसा दे, ठीक है। गवर्नमेंट क्या करे, पूरे उसमें फैला दे, ठीक है भैया, इशू ऑफ करेंसी। नाउ बात करेंगे फिफ्थ पॉइंट की, डेवलपमेंट रोल। इसका क्या है, डेवलपमेंट रोल है। इसके बिना तो हमारा यार देश चलेगा ही नहीं, पैसे के बिना आजकल कोई चलता है, कुछ चीज़ चलती है, कुछ नहीं चलती है। तो डेवलपमेंट रोल बहुत बढ़िया तरह से ये निभाता है। लास्ट पॉइंट है हमारा regulator and supervisor of payment and settlement system. लेकिन देखो अभी आप क्या कर रहे हो, पेटीएम, फोन पे, ये सारे जितने भी ऑनलाइन ट्रांजैक्शन हो रहे हैं, ये भी कौन सुपरवाइज करता है, RBI. यानी कि सारी नज़र पैसे से रिलेटेड जितनी भी नज़र हैं आप लोगों की, है ना, आप कोई धांधलेबाजी आप नहीं, यानी कि कोई भी बड़ी बड़ी कंपनी है, पेटीएम हो गया, फ़ोन पे हो गया, कि ये कोई गलत काम ना करें, उसके लिए भी सुपरवाइज करती है कौन, RBI. रेगुलेट करती है कौन, RBI. पेमेंट का सेटलमेंट सिस्टम कौन रखती है, RBI. आई होप यहाँ तक बिल्कुल डीप मैंने पढ़ाया है, बहुत अच्छे से समझ में आया होगा आप लोगों को। Thank you so much for watching this video and like करना, कमेंट करना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को अभी तक नहीं करा हो तो। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में।